हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो के अंदर अपने पास बात करने जा रहे हैं about the treatment of revaluation of depreciable asset. बेटा ना हमारे पास फाउंडेशन के अंदर, फाउंडेशन अकाउंट्स में एक चैप्टर है बेटा डेप्रीसिएशन। ना उसके अंदर एक छोटा सा टॉपिक रहता है about the revaluation of depreciable asset को लेके। ना उसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट जो है वो क्या होती है हम अपने पास बात करने जा रहे हैं। ना वैसे आपके पास जो है बेटा about the property plant and equipment and related to उससे जो रिलेटेड डेप्रिसिएशन आती है उसके बारे में हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर टेन है जो कि इसके बारे में बताता है। नाउ इस पर्टिकुलर टॉपिक से हमारे पास एग्जाम में बेटा क्वेश्चन आ सकता है ranging from three marks to five marks तक, एंड इवन आपके पास ट्रू फॉल्स के अंदर भी कवर हो जाता है। And even in the latest जो icai का स्टडी मटेरियल है उन्होंने इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन वहां पे अपने स्टडी मटेरियल में डाला है। तो इसलिए हमारे पास इस टॉपिक को समझना जरूरी हो जाता है। तो हम अपने पास जितना एप्लीकेबल है फाउंडेशन लेवल है उतने तक हम अपने आप को इस टॉपिक को समझेंगे। सो, सबसे पहले बात आती है बेटा रिवैल्यूएशन ऑफ Depreciable Asset के अंदर कि जब भी हम रिवैल्यूएशन करते हैं, रिवैल्यूएशन का मतलब क्या है सबसे पहले और आपके पास कैसे करनी है, ठीक है ना, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट समझने से पहले। सो, हमारे पास रिवैल्यूएशन का मतलब है कि हम जो अपना एसेट है उसको उसकी फेयर वैल्यू पे लेके आने जा रहे हैं। सो, हम बेसिकली जब एसेट को खरीदते हैं उस समय तो हम बेसिकली कॉस्ट मॉडल को अपनाते हैं, पर बाद में हम अपने पास कॉस्ट या रिवैल्यूएशन मॉडल को अपना सकते हैं एज पर एएस नंबर टेन जो प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट है। ना जब हम रिवैल्यूएशन करते हैं, जब भी हम रिवैल्यूएशन करते हैं तो एएस टेन हमें ये बात बोलता है कि आपको रिवैल्यूएशन जब भी करनी है एसेट को उसकी फेयर वैल्यू पे लेके आना है तो इंटायर क्लास ऑफ पीपीई को लेके आना है। इंटायर क्लास का मतलब है वो सारे एसेट जिनका सिमिलर फंक्शन एंड यूज है। ऐसा नहीं कह सकते, मान लीजिए अगर आपके पास मशीनरी है बेटा, पांच मशीनरी है आपके पास, तो उसमें से ये नहीं बोल सकते हम एक एसेट को, एक मशीनरी को रिवैल्यू करेंगे और बाकी चार को नहीं करेंगे। तो आपको पूरी क्लास ऑफ पीपी को, जो पूरी इंटायर क्लास है उसको अपने पास रिवैल्यू करना पड़ता है। तो सबसे पहले आ रहा है if an item of PP that is property plant and equipment which is nothing but tangible जो एसेट्स होते हैं उन्हें हम बोलते हैं प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, उन्हें जब रिवैल्यू करा जाता है तो इंटायर क्लास ऑफ पीपी जिसको वो एसेट बिलोंग करता है उसको रिवैल्यू करना है। Now class of PP का मतलब क्या है? Grouping of assets of similar nature and use in operations of an enterprise. Example के तौर पे बिल्डिंग, मशीनरी आपके पास, aircraft, motor vehicle, furniture, fixture, office equipment, ठीक है ना। सो ये सारी अलग अलग क्लासेस ऑफ पीपी है। तो अगर आप बेसिकली मान लीजिए मशीनरी को कर रहे हैं तो सारी मशीनरीज को करेंगे, जरूरी नहीं है कि फिर फर्नीचर फिक्सचर को करें, पर अगर फर्नीचर फिक्सचर को कर रहे हैं तो जितने भी फर्नीचर फिक्सचर है सबको रिवैल्यू करेंगे।
बिल्डिंग के अंदर जब करेंगे सबको करेंगे, पर ऐसा हो सकता है बिल्डिंग के अंदर भी दो बन सकती है। मान लीजिए हम आपका रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स भी हैं जहां पे हमारे मान लीजिए जो वर्कर्स रहते हैं उनके लिए हमने ही बिल्डिंग रख के रखी हुई है, सो रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स भी है। हमारे पास ऑफिस बिल्डिंग्स भी है जहां पे ऑब्वियसली हमारा स्टाफ बैठता है, तो वो दोनों अलग अलग है क्योंकि फंक्शन यूज दोनों का अलग अलग हो गया। सो डिपेंडिंग अपॉन आपके पास जो है जिनका सिमिलर फंक्शन यूज है उनको हम एक क्लास ऑफ पीपी बोलते हैं, और जब भी आपके पास किसी पर्टिकुलर एसेट को अपने पास करेंगे तो उस पूरी क्लास को रिवैल्यू करा जाएगा। नो अगला सवाल एक छोटा सा आता है, क्या रिवैल्यूएशन अगर आप करना शुरू करते हैं क्या हर साल रिवैल्यूएशन करना जरूरी होता है या आप अपने पास अपनी मर्जी से थोड़े थोड़े सालों बाद भी कर सकते हैं? तो यहाँ पे हमें एएस नंबर 10 एक और चीज बताता है आपके पास कि फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए। कहता है कि जो फ्रीक्वेंसी है बेटा रिवैल्यूएशन को डिपेंड करती है upon the changes in the fair value of the items of PP being revalued. Depend करता है उस पर्टिकुलर एसेट के ऊपर कि उसकी बेसिकली मार्केट वैल्यू में फेयर वैल्यू में कितनी जल्दी बदलाव आता है। अगर आइटम्स जो आपके पीपी की है वो एक्सपीरियंस करते हैं सिग्निफिकेंट एंड वॉलेटाइल चेंजेस, मतलब आपके एसेट ऐसे है जिसमें बहुत जल्दी आपके पास मान लीजिए बदलाव आता है, फेयर वैल्यू में बहुत जल्दी बदलाव आता है, तो उस केस के अंदर आपने क्या करना है बेटा, एनुअल रिवैल्यूएशन करनी चाहिए। पर अगर आपके पास बेटा इनसिग्निफिकेंट चेंजेस ही आते हैं, मतलब बहुत ज्यादा बदलाव नहीं आता, तो उस केस के अंदर आप अपने पास रिवैल्यूएशन जो है वो कर सकते हैं 3 से 5 साल के इंटरवल में भी। मतलब आपको जरूरी नहीं है हर साल करें, because obviously it involves the cost. Revaluation करने के लिए आप बेसिकली वैल्यूअर वगैरह को पैसे भी देते हैं, आपका टाइम भी लगता है, सो, इसकी वजह से जरूरी नहीं है कि आपको हर साल करनी है। नाउ कम्स द मेन चीज जो आपके पास आती है बेटा, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होती है at the time of revaluation. तो इस केस के अंदर हम इसको बांटते हैं, क्या एसेट की जो रिवैल्यूएशन है क्या वो पहली बार करने जा रहे हैं या आप अपने पास दोबारा करने जा रहे हैं, क्योंकि जैसे आप एनुअल रिवैल्यूएशन करेंगे या आप अपने पास 3 से 5 साल बाद बात करेंगे तो दोबारा में कवर हो जाएगा ना वो। तो हम अपने पास पढ़ने जा रहे हैं एक सबसे पहली बार और फिर एक जब आप सेकंड थर्ड टाइप करेंगे तो क्या करेंगे। तो हम सबसे पहले बात करते हैं बेटा, जब आप सबसे पहली बार रिवैल्यूएशन करते हैं तो दो ही केस हो सकते हैं, या वैल्यू ज्यादा होगी या वैल्यू कम होगी। कौन सी value? Fair value as compare to your book value. मैं एग्जांपल कराऊंगा। सो, अगर हमारे पास वैल्यू बेटा ज्यादा हो गई है, उसकी फेयर वैल्यू ज्यादा है, तो आप इस्तेमाल करिए रिवैल्यूएशन सरप्लस को। लॉजिक भी समझेंगे ऐसा क्यों है। और अगर वैल्यू आपके पास कम हो गई है तो हम बोलते हैं उसे पीएनएल अकाउंट में नुकसान को बुक कर लीजिए। सो, इसका बेसिकली मतलब क्या आ रहा है बेटा, no let us understand with the help of example. मान लीजिए हमारे पास जो मैं कह रहा हूं सबसे पहले फर्स्ट रिवैल्यूएशन का केस है, उसके अंदर में मशीनरी है और उसकी बुक वैल्यू 1 लाख है। बुक वैल्यू का मतलब कैरिंग अमाउंट, डब्ल्यूडीवी जो किताबों में दिख रही है, बुक्स के अंदर दिख रही है। अब केस 1 है कि रीवैल्यूड अमाउंट ज्यादा है 1,20,000, या केस 2 है आपके पास रीवैल्यूड अमाउंट 85,000 है, कम है। तो आपके पास बेटा क्या अकाउंटिंग एंट्री डलेगी एज पर दी हमारे पास जो आपके पास ट्रीटमेंट कही जा रही है। तो हम कह रहे हैं अगर आपने बढ़ाना है तो आप एंट्री क्या डालिए, एसेट को बढ़ाने के लिए बेटा क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा, उसका डेबिट बैलेंस होता है। तो एंट्री डालेंगे मशीनरी।
account debit to revaluation surplus. क्या हम रिवैल्यूएशन सरप्लस को और भी कोई नाम बोलते हैं? यस बेटा, हम इसको रिवैल्यूएशन रिजर्व भी बोलते हैं। कितने से डालेंगे बेटा? ट्वेंटी थाउजेंड से डालेंगे। क्या ये फायदा हो रहा है? यस, ये फायदा हो रहा है। एसेट की जो फेयर वैल्यू है वो मार्केट में ज्यादा है, बेसिकली उसकी फेयर वैल्यू ज्यादा है एज कंपेयर टू मैं जितना किताबों में दिखा रहा हूं। पर क्या हम उस फायदे को अपने प्रॉफिट एंड लॉस में लेके जा सकते हैं? आंसर इज नो, क्योंकि वो अनरियलाइज गेन है। हम बोलते हैं रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट, हम बात करते हैं बेटा कंजर्वेटिज्म की, प्रूडेंस की। जब तक फायदा आपके पास रियलाइज ना हो जाए, जब तक एक्रू ना हो जाए, तब तक हम उसे रिकॉर्ड नहीं करते। यहाँ पे वो अनरियलाइज है, हमने मशीनरी बेची थोड़ा ना है। अगर मैं बेच देता तो ऑब्वियसली मैं बीस हजार का प्रॉफिट आज बुक कर सकता हूँ, पर ये नहीं कह सकता नोशनली हम अपने पास प्रॉफिट को रिकॉर्ड कर ले और हम पीएनएल में डाल के कल को हम शेयर होल्डर्स वगैरह को डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर दे, बिकॉज आपके पास ये अभी तक प्रॉफिट रियलाइज नहीं हुआ। इसकी वजह से हमने इसको कहां रख दिया? रिवैल्यूएशन सरप्लस में, जो कि आपके पास हम बोलते हैं credited to owners interest account which is revaluation reserve. और ये बैलेंस शीट में कहां दिखता है बेटा? जो रिजर्व एंड सरप्लस है उसके अंदर इसको दिखाया जाता है, और इससे हम डिविडेंड भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते इन केस ऑफ कंपनी, क्योंकि आपके पास ये रियलाइज प्रॉफिट नहीं है, रिवैल्यूएशन रिजर्व जो आपके पास है, ठीक है ना। सो इसकी वजह से, इसकी वजह से हम अपने पास क्या करते हैं, इसको कहां पे रखते हैं बेटा? रिवैल्यूएशन सरप्लस में, ठीक है ना। नाउ अगला केस बेटा आता है हमारे पास जहां पे रीवैल्यूड अमाउंट कितना है, एटी फाइव थाउजेंड। अब यहाँ पे वैल्यू बेटा क्या होगी है, कम होगी। यहाँ पे वैल्यू क्या होगी है, कम होगी। अब जब वैल्यू कम हो गई तो ये तो नुकसान की बात हो गई। अब अगर नुकसान है तो हम नुकसान को सीधा अपने पीएनएल अकाउंट में रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्योंकि ये तो नुकसान हो गया, वैल्यू कम होगी। तो हम एंट्री क्या डाल देंगे, PNL account debit to machinery account. कितने से बेटा, फिफ्टीन थाउजेंड से। अगर फिफ्टीन से डालोगे तो ही तो वो वैल्यू कितने पे पहुंचेगी, एटी फाइव पे पहुंचेगी ना। तो हमने यहाँ पे यही तो बात करी, मैंने आपको यही तो बताया कि अगर आपके पास वैल्यू बढ़ रही है तो हमारे पास वो जाएगा revaluation surplus revaluation reserve account में, बिकॉज वो आपके अभी पास जो है प्रॉफिट रियलाइज नहीं हुआ, इसलिए हमने क्या बोल दिया उसको रिवैल्यूएशन सरप्लस में ले जाएंगे, जो कि बैलेंस शीट में कहाँ दिखता है, रिजर्व एंड सरप्लस में। पर अगर नुकसान है तो नुकसान को सीधा हम रिकॉर्ड कर लेंगे अपने पास, प्रॉफिट्स कम कर लेंगे जो करंट ईयर के, तो हम उसे पीएनएल अकाउंट में ले जाएंगे। सो ये हमारी ट्रीटमेंट आती है जब आपने सबसे पहली बार रिवैल्यूएशन करी, और हमने अपने पास यही बात बोली थी कि अपवर्ड है तो रिवैल्यूएशन सरप्लस, डाउनवर्ड है तो आपके पास पीएनएल अकाउंट, ठीक है ना। नाउ बात आती है बेटा अगर सेकेंड टाइम रिवैल्यूएशन कर रहे हैं, बाद में रिवैल्यूएशन कर रहे हैं सब्सिक्वेंटली, तो उसको समझना जरूरी है। नाउ उसके अंदर डिपेंड करता है पहली बार क्या हुआ था, तो हमने अलग अलग केसेस बना दिए। फर्स्ट टाइम क्या हुआ था, सेकंड टाइम क्या हो रहा है, तो फर्स्ट टाइम किसको यूज किया होगा, सेकंड टाइम किसको यूज करेंगे। तो अभी मैं अपने पास बात करने जा रहा हूं जब पहली बार रिवैल्यूएशन सरप्लस आया था, और वो कब आया था, जब इंक्रीज हुआ था, तो केस नंबर वन और केस नंबर थ्री।
बेटा अगर पहली बार वैल्यू बढ़ी थी तो आप कहां लेके जाते हो, रिवैल्यूएशन सरप्लस में। एग्जांपल भी कराऊंगा अभी, सो डोंट वरी। तो हमने रिवैल्यूएशन सरप्लस को यूज किया। अब कुछ साल बीत गए, दोबारा से थोड़ी बहुत डेप्रिसिएशन एसेट पे लग गई होगी तो कम वैल्यू पे दिख रहा होगा आज की डेट में किताब में। अब दोबारा से रिवैल्यूएशन करी, अब जब दोबारा से रिवैल्यूएशन करी तो फिर से जो उसकी फेयर वैल्यू है आज की डेट में वो उसकी किताबों की वैल्यू से ज्यादा है। तो अगर दोबारा से बढ़ रही है तो दोबारा से रिवैल्यूएशन सरप्लस इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है ना। पर अगर पहली बार आपकी वैल्यू बढ़ी थी तो हमने रिवैल्यूएशन सरप्लस को यूज किया, पर अगर अगली बार वैल्यू कम हो रही है, अगर कम हो रही है तो यहां पर वो कह रहा है इस्तेमाल करिए, पहले यूज करिए रिवैल्यूएशन सरप्लस को, क्योंकि पिछली बार का फायदा आपने उसमें डाला हुआ है। आज गिरावट हो रही है तो गिरावट के समय पहले पी रिवैल्यूएशन सरप्लस को करिए, अगर वो खत्म हो जाएगा तो पीएनएल में डाल दीजिए। अब इस बात को हम समझते हैं अपने पास बेटा एग्जाम्पल से। सो कमिंग टू हमारे पास केस आ रहा है सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन का, और सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन में मैं अभी आपके पास बात करने जा रहा हूं टाइप वन, जिसके अंदर पहली बार में इंक्रीज आया था। जो हमने पहली बार में किया था वो इंक्रीज आया था। तो मान लीजिए आज की डेट में जिस दिन हम दोबारा से रिवैल्यूएशन करने जा रहे हैं उस दिन मशीनरी किताबों में दिख रही है एक लाख की, और रीवैल्यूएशन सरप्लस में बैलेंस पड़ा है ट्वेंटी थाउजेंड का। जैसे हमारे एग्जाम्पल में था, हम एक लाख के एसेट को वन ट्वेंटी पे ले गए थे बेटा इंक्रीज करके, ठीक है ना। तो एंट्री डाली थी मशीनरी टू रिवैल्यूएशन सरप्लस। अब दो एक साल बीत गए, अब एसेट कितने पे आ चुका है हमारे पास, एक लाख पे आ चुका, और किताबों में एक रिवैल्यूएशन सरप्लस भी पड़ा है क्रेडिट बैलेंस ट्वेंटी थाउजेंड का। अब आज जब दोबारा रिवैल्यू करा तो क्या क्या केस बन सकते हैं। आज पहला केस एक लाख पंद्रह हजार वैल्यू हो गई, तो आज किताबों में दिख रहा है एक लाख, और फिर से जो मार्केट वैल्यू है, फेयर वैल्यू, वो ज्यादा है, फिर से ज्यादा है। तो उस केस के अंदर क्या करिए, बढ़ा दीजिए एसेट को ऑब्वियसली। तो एंट्री क्या डालेंगे, मशीनरी अकाउंट डेबिट। यहां मैंने मशीनरी लिया ऑब्वियसली बेटा, आपके पास अगर मशीनरी के बजाय कोई और एसेट है तो वो इस्तेमाल हो जाएगा। तो machinery account debit to revaluation surplus account, कितने अमाउंट से बेटा, फिफ्टीन थाउजेंड से। कितने अमाउंट से, फिफ्टीन थाउजेंड से। तो ये एंट्री हमारी आ गई केस नंबर वन में। अब इससे क्या हुआ, अगर मैं देखूं बेटा रीवैल्यूएशन सरप्लस का बैलेंस कितना पहुंच गया, हम केस बाय केस देखते जाएंगे। आपके एसेट की वैल्यू पहले भी बढ़ी थी, अब दोबारा बढ़ी, तो बीस हजार पहले क्रेडिट था, पंद्रह हजार और क्रेडिट किया, तो टोटल कितना हो गया बेटा, थर्टी फाइव थाउजेंड revaluation surplus का बैलेंस। अगले केस में वैल्यू कम हो गई बेटा, एट्टी फाइव थाउजेंड आ गई, अब कम करना है तो आप बोलेंगे सर पीएनएल में डाल देते, मैं कहूंगा नहीं। क्यों? क्योंकि आपका ये सब्सिक्वेंट है और पहली बार का रिवैल्यूएशन सरप्लस में अमाउंट पड़ा है बीस हजार पे, तो यहां पे हमें क्या कहीं ट्रीटमेंट कहते हैं, अगर पिछली बार का इंक्रीज पड़ा है ना रिवैल्यूएशन सरप्लस, तो पहले उसे इस्तेमाल करिए, पहले उसे इस्तेमाल करिए। तो हमें अब पंद्रह हजार का डिक्लाइन बुक करना है, मशीनरी को पंद्रह हजार से कम करना है। क्या पंद्रह हजार जितना अमाउंट हमारा रिवैल्यूएशन सरप्लस में पड़ा है? The answer is yes, the answer is yes. तो आप यूज कर लीजिए रिवैल्यूएशन सरप्लस को। तो एंट्री क्या डालेंगे? Revaluation surplus debit to machinery account. कितने अमाउंट से बेटा? फिफ्टीन थाउजेंड से। कितने अमाउंट से? फिफ्टीन थाउजेंड से। अब अगर मैं आपसे पूछूं बेटा रिवैल्यूएशन सरप्लस में कितना अमाउंट बचा है? जी बीस हजार क्रेडिट किया था हमने पहली बार में, फर्स्ट टाइम में, आज पंद्रह हजार से डेबिट कर दिया हमने, क्योंकि अब डिक्लाइन हो रहा है तो हम रिवैल्यूएशन सरप्लस को ही पहले इस्तेमाल करेंगे क्योंकि उसमें अमाउंट पड़ा है पिछली बार का। तो अब आपका बीस में से पंद्रह कम हो गया तो रिवैल्यूएशन सरप्लस में अभी भी कितना बचा है? पांच हजार पे। कितना बचा है? पांच हजार। और लास्ट केस आ गया, अगर आपकी वैल्यू सेवेंटी थाउजेंड है, अब यहां पे डिक्लाइन कितने का है बेटा? थर्टी थाउजेंड का, क्योंकि एक लाख किताबों की वैल्यू है पर वैल्यू पहुंच गई सेवेंटी, तो थर्टी थाउजेंड से कम करना है। अगर मुझे थर्टी थाउजेंड से बेटा कम करना है तो ट्वेंटी थाउजेंड तो मैं कहां से यूज कर लूंगा? रिवैल्यूएशन सरप्लस से। ट्वेंटी थाउजेंड तो कहां से यूज कर लूंगा? रिवैल्यूएशन सरप्लस से। बाकी का कहां से करूंगा? ऑब्वियसली पीएनएल से। देखिए जी आपके पास ये बात तो क्लियर है, रिवैल्यूएशन सरप्लस को तो उतना ही इस्तेमाल कर सकते हैं ना जितना उसमें बैलेंस पड़ा है, पिछली बार का जो इंक्रीज का पड़ा था, तो अब मैंने उसी को इस्तेमाल करा और बाकी लॉस एज यूजुअल जैसे फर्स्ट टाइम में करते थे डिक्लाइन कहाँ पीएनएल से कर लेंगे। तो वो चीज आपके पास आ गई यहाँ पे। तो एंट्री क्या बन जाएगी आपके पास बेटा? रिवैल्यूएशन सरप्लस अकाउंट डेबिट, मैंने आर ऑब्लिक एस लिख दिया, that is revaluation surplus which is twenty thousand, PNL account debit ten thousand to machinery, to machinery कितना बेटा? थर्टी थाउजेंड। तो हमारे पास अगर आप चेक करेंगे आपकी मशीनरी कम हो गई थर्टी से, पर हमारे पास अगर हम देखें बीस हजार का रिवैल्यूएशन सरप्लस जो पड़ा था पहले वो रिवर्स हो गया और बाकी टेन थाउजेंड का लॉस हमने पीएनएल बुक कर लिया। क्या रिवैल्यूएशन सरप्लस में कोई बैलेंस पड़ा? आंसर इज नो, वो पूरा खत्म हो गया।
तो बेटा यही तीन केस बनते हैं। अगर तो पहली बार मैं बढ़ाया था, मैं अभी उससे बात कर रहा हूं, अगर दोबारा से बढ़ा तो रिवैल्यूएशन सरप्लस को कर दो, कम हुआ तो कहते हैं पहले रिवैल्यूएशन सरप्लस को, तो मैंने दोनों केस ले लिए। एक इतना कम हुआ जो विद इन आपके पास है, तो भाई पंद्रह हजार से कम हुआ तो रिवैल्यूएशन सरप्लस यूज कर लो क्योंकि बीस पड़ा था। पर अगर बीस से ज्यादा का डिक्लाइन आ गया तो उस केस के अंदर किसको यूज कर लो, पीएनएल अकाउंट को इस्तेमाल कर लो। तो यहां पर हमारे कॉन्सेप्ट में जब बात लिखी हुई थी बेटा, तो यहाँ पे ये यूज रिवैल्यूएशन फर्स्ट, देन अगर मैं बोलूं पीएनएल अकाउंट, अगर डिक्लाइन जो है वो हमारे पास पिछली बार के रिवैल्यूएशन सरप्लस का जो बैलेंस पड़ा उससे ज्यादा का डिक्लाइन है तो बाकी के लिए पीएनएल यूज करो। अब आता है हमारे पास अगला केस कि अगर पहली बार में आपके पास बेटा क्या हुआ था, डिक्रीज हुआ था, अगर पिछली बार में डिक्रीज हुआ तो पीएनएल को यूज किया, अगली बार डिक्रीज हो रहा है तो दोबारा से किसको यूज करेंगे, पीएनएल को ही यूज करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। पहली बार डिक्रीज हुआ था तो पीएनएल को यूज करो, अगली बार इंक्रीज हो रहा है तो उस केस के अंदर हम पहले एक लॉस बुक कर चुके हैं, अब फायदा हो रहा है, तो क्योंकि मैं पहले एक लॉस बुक कर चुका हूं तो मैं उस लॉस को रिवर्स कर रहा हूं, ठीक है ना, तो मैं पहले पीएनएल को यूज करूंगा, उसके बाद अगर जितना लॉस पहली बार में बुक किया था उससे ज्यादा का रिवर्सल हो रहा है तो मैं रिवैल्यूएशन सरप्लस को यूज करूंगा, रिवैल्यूएशन सरप्लस। तो इस बात को हम समझते हैं with the help of example. तो यहां पर हमारे पास बेटा टाइप टू आ गया। अब टाइप टू के अंदर हमारे पास क्या है, फर्स्ट टाइम में अगर डिक्रीज हुआ था, अगर पिछली बार में डिक्रीज हुआ था तो हम कहते हैं मशीनरी जिसकी बुक वैल्यू आज के डेट में 75 है, क्योंकि जैसे मैंने सबसे पहला एग्जांपल लिया था वहां पे हमने यही बात की थी कि एसेट एक लाख का था, उसकी वैल्यू हमने कम करी थी, ठीक है ना, और वो कम होने के बाद आपके पास आज के डेट में बुक वैल्यू कितनी दिख रही है, 75। हमने कम की थी कितने से पिछली बार में, पंद्रह हजार से। तो हमने तब एंट्री डाली थी पीएनएल टू मशीनरी फिफ्टीन थाउजेंड से। आज ऑब्वियसली थोड़े सालों बाद वो आज की डेट में दिख रहा है सेवेंटी फाइव का। तो पिछली बार हमने नुकसान बुक किया था पंद्रह का, आज क्या केस बनते हैं, केस वन सिक्सटी फाइव। अब केस वन बेटा अगर सिक्सटी फाइव थाउजेंड है तो सेवेंटी फाइव से और डिक्लाइन हो रहा है, पिछली बार भी डिक्लाइन था, इस बार भी डिक्लाइन है, तो डिक्लाइन ही है तो पीएनएल को यूज कर लो। तो एंट्री क्या आ गई, PNL account debit to machinery account, कितने से बेटा, टेन थाउजेंड से। आपके पास जो है हमने जो वैल्यू है हम क्या कर रहे हैं अपने पास, अपने पास बेटा कम कर रहे हैं। जब कम कर रहे हैं सेवेंटी फाइव से सिक्सटी फाइव पे आ रहे हैं तो दस हजार से कम करेंगे तो कहाँ ही लॉस बुक करेंगे, पीएनएल में बुक करेंगे। पर अगर वैल्यू बढ़ रही है, अब ये बढ़ी एट्टी फाइव हुई, जब वो एट्टी फाइव थाउजेंड आपके पास वैल्यू हुई तो कितने से इंक्रीज है बेटा, यहाँ पे इंक्रीज है। अब इंक्रीज कितने का है यहाँ पे, टेन थाउजेंड का।
तो बढ़ाना है हमने। अब जब बढ़ाना है तो क्या रिवैल्यूएशन सरप्लस यूज करेंगे? हम कहते नहीं, क्योंकि सब्सिक्वेंट है। पिछली बार नुकसान बुक किया था, उस नुकसान को आज रिवर्स करने जा रहे हैं, नया फायदा नहीं रिकॉर्ड करें। पिछली बार जो नुकसान बुक किया था उसको एक तरीके से रिवर्स करने जा रहे हैं, तो पिछली बार लॉस पीएनएल बुक कर चुके हैं, उसका रिवर्सल हो रहा है, तो एंट्री क्या डल जाएगी, machinery account debit to PNL account. कितने से बेटा, टेन थाउजेंड से, क्योंकि हमने नुकसान कितने का बुक किया था, हमने पंद्रह हजार का बुक किया था पिछली बार, तो अप टू फिफ्टीन थाउजेंड तक के इंक्रीज के लिए हम पीएनएल यूज करेंगे। और उससे ज्यादा का अगर हो, जैसे कि आप बात कर लेते हैं लास्ट में, तो लास्ट केस में आपकी नाइन्टी फाइव थाउजेंड है। अब कितने से इंक्रीज हुआ बेटा, अब हमारा इंक्रीज हो रहा है ट्वेंटी थाउजेंड से, अब इंक्रीज हो रहा है ट्वेंटी थाउजेंड से, अब सेवेंटी फाइव से नाइन्टी फाइव लेके जाना है। जब नाइन्टी फाइव लेके जाना है, अब ट्वेंटी थाउजेंड का इंक्रीज है तो पंद्रह हजार कहां से रिवर्स हो जाएगा, पीएनएल से, और बाकी पांच रिवैल्यूएशन सरप्लस। बिल्कुल सही बात। तो आपके पास बेटा एंट्री क्या आ जाएगी, मशीनरी अकाउंट डेबिट, कितने से बढ़ाना है, ट्वेंटी थाउजेंड से, to PNL account which is how much, हमारे पास पंद्रह हजार, क्योंकि पिछली बार हमने डिक्लाइन इतने का बुक किया था, टू रिवैल्यूएशन सरप्लस अकाउंट कितना, पांच हजार, क्योंकि हमने जितने पिछली बार में अपने पास क्या बुक किया था नुकसान, पहले वो रिवर्स हो जाएगा, बाकी का इंक्रीज रिवैल्यूएशन सरप्लस में ले जाएंगे। तो यही आपके पास बनता है। नाउ ऑब्वियसली एग्जाम के अंदर कोई भी प्रकार का आ सकता है आपके पास जो केस है, जनरली सब्सिक्वेंट वाले का अगर आता है तो तीनों केस पूछ डालेगा आपसे, चाहे फर्स्ट टाइम इंक्रीज या फर्स्ट टाइम डिक्रीज के हिसाब से। तो जैसे मैंने आपको केसेस कराए बेटा, इस प्रकार का आपके पास एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ सकता है, एंट्री पूछ सकता है। तो you just have to tell the provision क्या है आपके पास, और उसके साथ अपने पास एंट्री बता दीजिए। ऑब्वियसली अगर एंट्री मांग रहा है तो हमारे पास वो कंप्लीट हो जाता है। तो हमने यहाँ पर अपने पास यही बात करी। एक बार के लिए फटाफट रिवाइज अगर करें, रिवैल्यूएशन जब भी करेंगे बेटा इंटायर क्लास ऑफ पीपी को करा जाता है। साथ में अगर फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, अगर बढ़ानी है वैल्यू तो रिवैल्यूएशन सरप्लस, कम करनी है तो पीएनएल। अगली बार कर रहे हैं सेकंड टाइम में सब्सिक्वेंट जब भी है तो डिपेंड करता है पिछली बार क्या हुआ था। पिछली बार अगर इंक्रीज था रिवैल्यूएशन सरप्लस, अगली बार भी इंक्रीज तो रिवैल्यूएशन सरप्लस। बट अगर अगली बार डिक्रीज है तो उस केस के अंदर पहले रिवैल्यूएशन सरप्लस यूज करो जितना पड़ा है, बाकी पीएनएल। और अगर पिछली बार डिक्रीज था तो पीएनएल, अगली बार भी डिक्रीज है तो फिर पीएनएल। पर अगर अगली बार इंक्रीज है तो पहले जितना आपने पीएनएल में लॉस बुक करा था पहले वो रिवर्स होगा, बाकी आपके पास जो है रिवैल्यूएशन सरप्लस में चला जाएगा। यही हमारे पास यहाँ पर क्या बनते हैं केस आपके पास बनते हैं बेटा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से। तो हमारे पास at least at the foundation level हम अपने पास इतनी ट्रीटमेंट को सीखते हैं बेटा, जो कि आपके पास इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमारे पास बन के आ सकता है बेटा, ठीक है ना। तो हमने अपने पास इस वाले पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को इस वीडियो के अंदर डिस्कस किया स्टूडेंट।